अस्सलाम वालेकुम, welcome to competitive exam coaching channel. आज हम एएसएफ का एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स का बैच वन का asi का असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर का 2023 का पेपर डिस्कस करने लगे हैं, ठीक है। वो पेपर जो 19 तारीख बारहवें महीने 2023 को कंडक्ट किया गया है, ठीक है जी। उसका पहला सवाल ये था, क्रिकेट में यूज़ विकेट की मेजरमेंट क्या होती है, ठीक है। तो जो गिवन ऑप्शन थे उसमें से जो ऑप्शन करेक्ट था वो था 28 इंचेस, ठीक है। हमारे चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। ऑलरेडी एएसएफ के पाँच साल पेपर, हर एक पेपर इंडिविजुअली चैनल पर अपलोड कर दिया गया है। अगर आप लोग वो नहीं देख कर गए तो काइंडली उस सब पेपर्स को ज़रूर देख कर जाएं, past paper में से सवाल रिपीट हो रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, सार्क के टोटल मेंबर्स कितने हैं, ठीक है। सार्क में टोटल मेंबर कंट्रीज़ कितने हैं, ठीक है। तो उसका जो करेक्ट आंसर था वो था एट मेंबर कंट्री, ठीक है जी। तो इसके साथ आप लोगों ने थोड़ी सी इसकी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी याद रख लेनी है, वो ये है कि आपने सार्क की एब्रीवेशन किससे है वो याद रख लेनी है, South Asian Association for Regional Cooperation, ठीक है। और नेक्स्ट आपने इसके कंट्री के नेम भी याद कर लेने हैं जो इसके एट मेंबर्स हैं, ये सब आपको यहाँ पर मेंशन कर दिए गए हैं, ठीक है। इससे ये होगा कि देखिए मिलता जुलता सवाल आ रहा है पेपर में, तो क्या पता कल वो ये पूछ लें कौन कौन से कंट्रीज़ हैं कौन से नहीं हैं, ठीक है। तो ये याद करके जाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है कि रोज़ा कब फ़र्ज़ किया गया, मतलब किस हिजरी में फ़र्ज़ किया गया। तो करेक्ट आंसर है सेकेंड हिजरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेर शाह सूरी की डेथ का ईयर कौन सा था, ठीक है। तो उनका जब उनकी वफ़ात हुई थी तो उसका ईयर था 1545। बादशाही मॉस्क कब बनाई गई, ठीक है। ये सवाल आया था कल के पेपर्स में, यूडीसी एलडीसी के किसी पेपर में आया था, तो करेक्ट आंसर था 1973। आज उन्होंने पूछ लिया कि बादशाही मॉस्क को कहाँ पर बनाया गया था, तो वो लाहौर में बनाई गई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोमाल यूनिवर्सिटी किस सिटी में है, उन्होंने आज ये भी सवाल पूछा हुआ था। तो गोमाल यूनिवर्सिटी किस सिटी में है, डेरा इस्माइल खान सिटी में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ ये था कि 9.5 को डिवाइड कर दो 4 पे, ठीक है। तो इसका आंसर आता है 2.375। अगर तो वो गिवन था तो ठीक है, अदरवाइज नन ऑप्शन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये, 15 मैन वन आवर में 27 बास्केट्स बनाते हैं, तो 45 मैन 45 मिनट्स में कितनी बास्केट्स बनाएंगे। म-, मुझे टाइम नहीं मिला, सॉरी, मैं मीटिंग में थी। तो अगर आपके पास जो बच्चा सॉल्व कर ले, जो भी स्टूडेंट्स है, काइंडली कमेंट में मेंशन कर दीजिएगा। और स्टूडेंट्स बहुत अच्छे हैं, उन्होंने कल भी जो सवाल मैंने कहे थे कि आप लोगों ने करेक्ट करके या फिर मैंने सॉल्व नहीं किए, काइंडली इसको सॉल्व कर दीजिएगा, उन बच्चों ने सॉल्व करके कमेंट में मेंशन किए हैं। और thank you so much बच्चों, आप लोग जो है वो उसको, अ, सवाल को सॉल्व करके मेंशन कर देते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन इंचेस में कितने सेंटीमीटर होते हैं, ठीक है। तो ये कंफर्म होते हैं, आप लोगों ने याद कर लेना है कि वन इंचेस में कितने सेंटीमीटर होते हैं, तो टू पॉइंट फाइव फोर सेंटीमीटर होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया हुआ था कि लार्जेस्ट ओशियन कौन सा है, ठीक है। तो लार्जेस्ट ओशियन जो है वो पैसिफिक ओशियन है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि महमूद गजनवी किस सिटी से बिलोंग करते थे, ठीक है, उनका होम टाउन कौन सा है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर है गजनी। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि ओल्डेस्ट आसमानी किताब कौन सी थी, ठीक है। अगर वो पहले भी पूछ लें बच्चों तो तब भी तो रहती है, और अगर वो पूछ लें कि ओल्ड टेस्टामेंट, ठीक है, यहाँ पर सॉरी उन्होंने जो सवाल किया हुआ था पेपर में वो यही किया हुआ था कि ओल्ड टेस्टामेंट कौन सी किताब है, ठीक है, तो वो तो रहत है। लेकिन अगर वो ये भी पूछ लेते हैं कि फर्स्ट जो है वो पहली आसमानी किताब कौन सी थी, ठीक है, जो फर्स्ट रिवील्ड बुक थी, तो वो कौन सी थी, वो तौरात ही थी, ठीक है। तो तौरात जो है वो हज़रत मूसा पे नाजिल हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यूएन की ऑफिशियल लैंग्वेजेस क्या हैं। ये बच्चों ये वाला जो सवाल है ना, ये ऑफिशियल लैंग्वेजेस वाला, ये पेपर में past paper में भी दो बार तीन बार रिपीट हुआ हुआ है, ये फिर आ गया है कि ऑफिशियल लैंग्वेजेस कितनी थी, सिक्स थी, ठीक है। कितना आसान सा है, इस वजह से कह रही हूँ कि past paper देख कर जाएँ। अब एल ओ सी की लेंथ पूछी हुई थी, ठीक है, तो एल ओ सी की लेंथ क्या है, अगर आप लोगों ने, मैंने देखे आप लोग कह रहे, कल बच्चे आज सुबह कह रहे थे कि मैडम डैम में से सवाल नहीं आए, तो बच्चों उन मैंने आपको ये नहीं कहा था कि सिर्फ डैम में से सवाल आएंगे, डैम में से, रिवर में से और बॉर्डर, ये तीन जो जुग्राफिया है ना पाकिस्तान का, उसमें से आ सकता है। और मैं हर जगह पर हर एक वीडियो में इस वजह से क्या कर देती हूँ कि पिन, उसका लिंक जो है वीडियोस का डाल के उसको कमेंट को पिन कर देती हूँ ताकि बच्चों को ढूंढने में आसानी हो। जब आप वीडियो को नीचे कमेंट ओपन करें तो सबसे पहले आपको वो चीज़ मिल जाए, ठीक है। तो इस वजह से बॉर्डर वाले सवाल भी देख कर जाएँ कल, ठीक है। जो बच्चे जाएँ कल वो बॉर्डर, रिवर और डैम्स वगैरह, मतलब ये जो चीज़ें हैं ये सब कुछ देख कर जाएँ, माउंटेन्स भी, ओके। तो एल ओ सी की लेंथ क्या है बच्चों, आप जो एक्यूरेट लेंथ है वो एट सिक्सटी टू किलोमीटर है, लेकिन वहाँ पर जो ऑप्शन दिए हुए थे वो ये भी नहीं दिया हुआ था, ठीक है। जो गूगल पर आ रही है वो सेवन फोर, सेवन फोर्टी आ रही है, लेकिन टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के कैलेंडर के मुताबिक देखें तो एट सिक्सटी टू किलोमीटर जो लेंथ है वो एल ओ सी की है, ठीक है। नेक्स्ट है शिमला एग्रीमेंट कब हुआ, तो ये जो शिमला एग्रीमेंट था ये हुआ था एल ओ सी के लिए ही हुआ था ये, ठीक है। तो ये का इस सॉरी एल ओ सी के लिए ही हुआ था। ये कब हुआ था, सेकेंड जुलाई नाइनटीन सेवेंटी टू को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट प्रपोजिशन में से दो तीन सवाल दिए हुए थे, पांच दिए हुए थे मेरा ख्याल है, आ, बच्चे बता रहे थे। तो नेक्स्ट सवाल है the opponent ran, sorry the opponent ran him dash in the public, ठीक है। तो यहाँ पर नीचे जो ऑप्शन दिए हुए थे उसमें से ओवर का ऑप्शन ठीक था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन था he struggled and gain a victory dash his enemies, ठीक है।
उसने मतलब कोशिश की और वो कामयाब हो गया अपने दुश्मनों में मतलब फ़तह हासिल करने में, ठीक है। तो ओवर का वर्ड ही आएगा, दोनों में ओवर ही एक्यूरेट था। नेक्स्ट था, आपने सिनोनिम बताना था की का, तो की का, की क्या होता है, चाबी होता है, ठीक है। तो किस चीज़ का सोल्यूशन, जो इसमें से गिवन ऑप्शन था उसमें से सोल्यूशन ठीक था। नेक्स्ट है dome of rock located, dome, dome कहते हैं गुंबद को, ठीक है, तो रॉक कहते हैं पत्थर को, तो डोम ऑफ रॉक कहाँ पर लोकेटेड है उन्होंने पूछा हुआ था, तो ये अल अक्सा में है, ठीक है, ये अल अक्सा में इसका जो करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट है rock that contains fossils called क्या कहलाते हैं, वो रॉक, ठीक है, वो चट्टानें जो कि फॉसल्स पर मुश्तमिल होती हैं वो क्या कहलाती हैं, वो सेडिमेंट्री रॉक कहलाती हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कपास का फूल रिटन बाय, पता नहीं ये सवाल कहाँ से दे दिया था, खैर एक आधा तो उन्होंने ऐसा देना ही होता है। कपास का फूल रिटन बाय, ये किसने लिखी थी, ये किताब है, तो अहमद नदीम कासमी ने, I think so किताब ही है, ठीक है। नेक्स्ट है कि इस्लामिक ईयर स्टार्ट्स इन, अगर तो वो ये पूछ लेते हैं कि इस्लामी साल मतलब स्टार्ट किस महीने से होता है, तो वो मुहर्रमुल मुहर्रम, मुहर्रमुल एहराम है, ठीक है। अगर वो पूछ लेते हैं when Hijri year starts in, क्योंकि मुझे सवाल कंफर्म नहीं था, तो ठीक है, तो ये हुआ था सिक्स डबल टू में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उन्होंने कोस्टल की लेंथ पूछी हुई थी बच्चों, ये कल के पेपर में भी कोस्टल की लेंथ पूछी हुई थी, ठीक है, और अभी भी मॉर्निंग में इन्होंने दोबारा कोस्टल की लेंथ पूछ ली है, तो 1046 गूगल पर आ रही है, लेकिन करंटली जो है वो 1058 है, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो ये है डेफिशिएंसी ऑफ विटामिन डी, अगर विटामिन डी की डेफिशिएंसी हो जाती है तो ये किस चीज़ को इफेक्ट करता है, ये हड्डियों को इफेक्ट करता है आपकी, ठीक है। ये सवाल भी past paper में से रिपीट किया गया है। 50 miles equal to dash kilometre, 50 miles कितने किलोमीटर के इक्वल है, तो करेक्ट आंसर था 80 किलोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन मैथ में से दिया हुआ था 9.45 मल्टीप्लाई बाई 3, ठीक है। ये सवाल बोर्ड मैथ्स में से थे बच्चों, मैंने इसीलिए आपको कहा था बोर्ड मैथ्स के लेक्चर देख के जाएँ। मैथ में आपको पिन कमेंट में मैथ के लेक्चर मिलेंगे और मैथ के लेक्चर में आप बोर्ड मैथ्स के लेक्चर देख के जाएँ तो आपको ये समझ आ जाएगी। 9.43 को मल्टीप्लाई करें 3 से तो क्या आंसर आता है, तो आंसर आ रहा था 28.35। अगर गिवन था तो ठीक है, नहीं गिवन था तो नन लगा देना था, ठीक है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन था वो ये था कि Jahangir Khan won dash squash champion 10 times. Jahangir Khan जो थे उन्होंने 10 टाइम्स स्क्वैश चैंपियन को जीता था, तो कौन सा वाला जीता था, ब्रिटिश ओपन का जीता था, ठीक है। अब आप थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन इसके बारे में भी पढ़ लें जहांगीर खान के बारे में, क्या पता सुबह यही ना आ जाए, ठीक है। तो ये वर्ल्ड ओपन टाइटल भी इनको मिला था, वो 6 टाइम्स मिला था, ब्रिटिश ओपन वाला 10 टाइम्स मिला था, ठीक है। और ये जो जहांगीर खान थे ये पाकिस्तानी प्लेयर थे, ये भी याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आया हुआ था स्टडी ऑफ आउटर, सॉरी ये गलत लिखवा दिया था पहले स्टूडेंट ने, स्टडी ऑफ लाइफ हाँ जी, study of life in outer space, ठीक है। आउटर स्पेस में ज़िंदगी की जो मुताला किया जाता है उसको क्या कहते हैं? उसको एक्सोबायोलॉजी कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि सिविलियन, ये सिविलियन नहीं था यहाँ पर, सिविल था, civil defence originated from which place, ठीक है। तो वो यहाँ पर ऑप्शन दिए हुए थे वर्ल्ड वार वन और फ्रेंच रेवोल्यूशन। तो मेरा ख्याल है कि फ्रेंच रेवोल्यूशन है। काइंडली अगर किसी को कंफर्म हो तो ये कंफर्म कर दीजिएगा, ये मुझे कंफर्म नहीं है। Is sixty of what number two thousand, ठीक है। तो ये सवाल तो आसान सा था, परसेंटेज का आप सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये था, sir Ganga Ram is by profession. Sir Ganga Ram के नेम से एक हॉस्पिटल है लाहौर में, ठीक है, गंगाराम हॉस्पिटल, ठीक है। तो उसके बारे में पूछे थे, जो गंगाराम हॉस्पिटल है तो वो सर गंगाराम का प्रोफेशन क्या था, आप बताएँ, ठीक है। तो मैंने इसको चेक किया तो आर्किटेक्ट और इंजीनियर उनका प्रोफेशन था, ठीक है। लेकिन जो आपको पेपर में सवाल में मतलब ऑप्शन दिए हुए थे वो इंजीनियर वाला दिया हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट है, चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। Oldest organisation of the world, ठीक है, उसमें ऑप्शन दिए हुए थे United Nation, League of Nation, African Union, ठीक है। तो मेरी बात सुनिए, जो यूनाइटेड नेशन है उसकी जो फाउंडेशन की डेट है वो 1945 है। जो अफ्रीकन यूनियन है, यूनियन है, ठीक है, वो 1999 की है, ठीक है। तो लीग ऑफ नेशन, कुछ लोग इसको गलत बता रहे हैं कि वो यूएन है, लेकिन वो यूएन नहीं है, ठीक है। आप लोगों ने याद करेक्ट कर लेनी है, लीग ऑफ नेशन इसका करेक्ट आंसर है, क्योंकि लीग ऑफ नेशन जो है वो 1920 में बनी थी, ठीक है। तो सबसे पुरानी जो यहाँ पर है वो लीग ऑफ नेशन है, ठीक है। नेक्स्ट जो सवाल है वो ये है कि बाउंड्री कमीशन में कौन से Muslim population area given to India. अच्छा, सवाल कुछ ये था कि बाउंड्री कमीशन जो 1947 में बनाया गया था उसने वो कौन सा ऐसा एरिया था जो मुस्लिम मेजोरिटी पॉपुलेशन का एरिया था, उसने इंडिया को दे दिया था, ठीक है। अब जो यहाँ पर आंसर मिल रहा है वो फिरोज़पुर मिल रहा है, ठीक है। तो अब आपने ना, मैंने जितना सर्च किया है ये फ़िरोज़पुर ही मिल रहा है। अगर किसी और को कंफर्म हो तो तब बताइएगा, अदरवाइज़ इसको आप फ़िरोज़पुर ही लेकर चलें, यही एक्यूरेट है, ठीक है। Next question, Nanga Parbat in which hill. Nanga Parbat किस हिल में है? तो वो हिमालयन रेंज में है, ठीक है। जिन्होंने माउंटेन रेंजेस वाली वीडियो देखी है उनको तो ये पता होगा कि ये कहाँ पर है, ठीक है। तो मैं I will try my best कि मैं कॉर्पोरल का पेपर भी एक डेढ़ घंटे में शेयर कर दूँ। काइंडली जिन बच्चों के पास सवाल हैं वो हम लोगों का सवाल जो है वो मैक्सिमम शेयर कर दें, ठीक है। Thank you so much, अल्लाह हाफिज़।